Welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज जो हम वीडियो लेके आए हैं वह है DRESSER MPW ANM GNM STAFF NURSE, इन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो लगभग सभी एग्जाम्स में आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का हमारा वीडियो। पहला क्वेश्चन है, सामान्य हृदय गति कितनी होती है? ऑप्शन है 100 से 140 प्रति मिनट, 20 से 40 प्रति मिनट, 40 से 50 प्रति मिनट एंड 60 से 90 प्रति मिनट। तो जो हमारे हृदय की गति होती है वह नॉर्मल 60 से 90 होती है और एक बार में हमारा जो दिल होता है वह 72 टाइम्स धड़कता है और दिल का पूरा एक चक्कर लगाने के लिए 0.8 सेकेंड का टाइम लगता है। ये हमारा एक चक्र पूरा होता है हृदय का, जो संकुचन और शिथिलन होती है और इसी से सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दाब उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है, सामान्य मनुष्य का बीपी कितना होता है? तो बीपी अर्थात ब्लड प्रेशर 120 बटे अस्सी, एक सौ साठ बटे नब्बे, एक सौ सत्तर बटे नब्बे, एक सौ पचास बटे सौ। तो जो मनुष्य का बीपी ब्लड प्रेशर होता है वो नॉर्मल होता है एक सौ बीस बटा अस्सी एम एम एच जी। इसका जो रिजल्ट हमेशा लिखते हैं वैसे एम एम, इसके बाद ऑब्लिक करके यहाँ आपको एच जी लिखना है। एच जी मतलब होता है मरकरी और इसका जो रिजल्ट होता है हमेशा इस तरीके से लिखा जाता है मिलीमीटर मरकरी। और जो इसमें होता है 120 जो होता है सिस्टोलिक होता है और जो 80 होता है डायस्टोलिक होता है। जो अधिकतम नसों में जो अधिकतम जो उच्च जो प्रेशर होता है वह सिस्टोलिक कहलाता है और जो निम्न दाब होता है वह डायस्टोलिक कहलाता है। नेक्स्ट है, सामान्य मनुष्य का नॉर्मल तापमान क्या होता है? छियानवे दशमलव चार डिग्री फ़ारेनहाइट, संतानवे दशमलव चार डिग्री फ़ारेनहाइट, अंठानवे दशमलव चार डिग्री फ़ारेनहाइट, निन्यानवे दशमलव आठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है अंठानवे दशमलव चार डिग्री फ़ारेनहाइट। इसको अंठानवे दशमलव छः भी नॉर्मल माना जाता है। नेक्स्ट, सामान्य मनुष्य के दिल में कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर अर्थात कोष्टक, कितने कोष्टक का दिल पाया जाता है? ऑप्शन है ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। तो जो मनुष्य होते हैं उसमें दिल में कुल चार चैम्बर होता है। इस तरीके का कुछ दिल है और यहाँ से डिवाइडेड हो जाते हैं। तो ये हो जाता है, इसको वेंट्रिकल कहा जाता है। दो वेंट्रिकल और ऊपर का जो चैम्बर होता है उसको दोनों को आर्ट्रियम कहा जाता है। दोनों आर्ट्रियम हो जाते हैं, दोनों वेंट्रिकल हो जाते हैं। और यहाँ से पूरे जो लेफ्ट वेंट्रिकल होते हैं वहाँ से पूरे बॉडीज पे ब्लड का सप्लाई होता है और यहाँ जो राइट वेंट्रिकल होता है, यहाँ से ये दोनों फेफड़े में पहुँचता है। इसके बाद जो फेफड़े से प्यूरिफाइड जो ब्लड होता है, वो ये दोनों से यहाँ होके यहाँ लेफ्ट आर्टरी में जाता है और जो पूरे बॉडी का जो यहाँ ब्लड होता है, यहाँ से सर्कुलेट होके और ये आर्टरियम में जाता है। आर्टरियम से ऐसे इस तरीके से एक सर्कल बना होता है जिसमें मनुष्य का दिल पॉइंट आठ सेकेंड में एक चक्र पूरा कर लेता है। अर्थात एक चक्र में जब यह संकुचित होता है तब यह शिथिल होता है, जब यह शिथिल होता है तब यह संकुचित होता है और जब ये संकुचित होता है तो यह शिथिल हो जाता है। इस तरीके से अल्टरनेट दोनों का चलता है। यहाँ ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व होते हैं। नेक्स्ट, सामान्य मनुष्य के कितने किडनी होते हैं? सामान्य जो मनुष्य होते हैं उसमें किडनी की संख्या चार, दो, एक या पाँच होती है। तो मनुष्य में दो किडनी पाए जाते हैं जो सेम के बीज के आकार होती है और इसका जो कार्यात्मक इकाई होते हैं वह नेफ्रॉन्स कहलाते हैं। नेक्स्ट, मूत्र का सृजन शरीर में कहाँ होता है? मूत्र का सृजन अर्थात निर्माण कहाँ होता है? लीवर, किडनी, मसल, स्प्लीन। तो मूत्र का निर्माण जो होता है वह किडनी में होता है। किडनी में जो पूरे 24 घंटा में होता है वह उसमें 180 लीटर ब्लड को छाना जाता है। अब कहेंगे फ्रेंड्स कि 180 लीटर हमारे ब्लड में कहाँ से आ जाता है, हमारे शरीर में ब्लड? तो ये जो होता है हमारे ब्लड में सर्कुलेशन होते रहता है। तो किडनी में जो ग्लोमेरुलस होते हैं उनके माध्यम से उसमें आप पढ़े होंगे बोमेन कैप्सूल्स, उसमें एफरेंट और इफरेंट केशिकाएं होती हैं, इन्हीं के माध्यम से ब्लड का छनन होता है और वहीं से जो छानने का कार्य होता है 24 घंटे में 180 लीटर होता है, वहीं एक मिनट में 125 ml होता है। 125 ml ब्लड को छाना जाता है प्रति मिनट हमारे किडनी के द्वारा। और जो टोटल जो पर डे होता है उसमें जो 24 घंटा होता है उसमें यूरिन का जो निर्माण होता है वह दो लीटर अर्थात दो सौ दो हजार एम एल होता है, ये नॉर्मल होता है और 2000 से अधिक होना पॉलीयूरिया कहलाता है। नेक्स्ट है बाइल का सृजन कहाँ होता है? बाइल जो होता है वो कहाँ होता है? Option number A liver, B kidney, C muscles, D spleen. तो बाइल जो जूस होता है उसका जो निर्माण होता है वह लीवर पे होता है। नेक्स्ट, सामान्य मनुष्य में सांस लेने की क्रिया कहाँ होती है? लीवर, फेफड़ा, किडनी, हृदय। तो आप सभी को पता ही है इसका करेक्ट आंसर फेफड़ा। खाने के नली को क्या कहा जाता है? खाने के नली क्या कहलाता है? Liver, oesophagus, bladder, kidneys.
तो ये जो करेक्ट आंसर है वह है इसोफेगस, खाने की नली को कहा जाता है। नेक्स्ट, कौन सा गैस जीवन के लिए जरूरी होता है? जीवन के लिए जो गैस होता है वह ऑक्सीजन सबसे इम्पोर्टेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य ब्लड शुगर फास्टिंग कितना होता है? 110 से 130 mg पर डेसीलीटर, 130 से 150 mg पर डेसीलीटर, 70 से 110 mg पर डेसीलीटर एंड 60 से 80 mg पर डेसीलीटर। तो जो हमारा नॉर्मल फास्टिंग शुगर होता है वह 170 से 110 mg पर डेसीलीटर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य ब्लड शुगर बीपी कितना होता है? तो 126 से 140 mg पर डेसीलीटर, 200 से 220, 170 से 180 और 190 से 210। तो 126 से लेके 140 तक को बीपी ब्लड शुगर होना चाहिए। किंतु आजकल खान पान की वजह से इसको 200 तक माना गया है। 160 से अधिक शुगर के लक्षण है, अगर 200 तक भी है तो ज़्यादा मतलब इशू नहीं है। अगर हेल्थ डाइट अगर सुधारते हैं तो वो भी कंट्रोल पे आ जाता है। नेक्स्ट है, इंसुलिन शरीर के किस अंग में बनता है? Option number A spleen, B kidney, C pancreas, D heart हृदय। तो जो इंसुलिन होता है यह इंसुलिन एक प्रकार के हार्मोन्स होते हैं जो हमारे शरीर में ब्लड में ग्लूकोज लेवल जो होता है उसको नियंत्रित करने का कार्य करती हैं। इसी की कमी के वजह से जो ब्लड शुगर का लेवल बढ़ जाता है और इसकी अधिकता से ब्लड शुगर डाउन हो जाता है। तो इस तरीके से इसका जो निर्माण होता है वो पेनक्रियास, जिसको अग्नाशय बोला जाता है, यहाँ इसका बीटा जो सेल होते हैं, बीटा कोशिकाओं, इसके माध्यम से इंसुलिन का निर्माण होता है। बीटा सेल जिसको कहेंगे, अगर क्वेश्चन में आएँगे आएगा कि पेनक्रियास की किस सेल से होता है, तो यह बीटा सेल्स के माध्यम से इसका निर्माण होता है। लो अर्थात कम शुगर आने पर मरीज को क्या देना चाहिए? लो शुगर आने पर dextrose, normal saline, Ringer lactate या फिर पानी। तो अगर शुगर कम है अर्थात शुगर कम है तो उसको कार्ब, कार्बोहाइड्रेट्स अर्थात डेक्सट्रोज, डेक्सट्रोज लगाना इम्पोर्टेंट होगा। और वहीं अगर हाई शुगर वाले हैं तो उसको कभी भी भूल के भी डेक्सट्रोज नहीं देना है। नेक्स्ट, टेपिड स्पंजिंग किस बीमारी में करना होता है? तो जो टेपिड स्पंजिंग होते हैं, ऑप्शन है बुखार, पीलिया, रक्तचाप या फिर डायबिटीज। तो ये होता है बुखार पे इसको करना चाहिए। नेक्स्ट, सामान्य मनुष्य कितने दांत होते हैं? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है, बोलते हैं गुस्से में कोई मारूंगा तुम्हारी बत्तीसी झड़ जाएगी या बत्तीसी मत दिखाओ। ये इसका करेक्ट आंसर है थर्टी टू।
सामान्य मनुष्य के कितने फेफड़े होते हैं? ये भी काफी सरल क्वेश्चन है, टू फेफड़े होते हैं। सामान्य मनुष्य श्वसन क्रिया में कौन सा गैस छोड़ता है? तो वह कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। सामान्य मनुष्य शरीर में कितना रक्त होता है? तो सामान्य मनुष्य के जो शरीर होता है उसमें जो रक्त होता है वह पाँच से साढ़े पाँच लीटर होता है। सामान्य पुरुष का हीमोग्लोबिन कितना होना चाहिए? बारह दशमलव पाँच से सोलह पाँच ग्राम, तेरह पाँच से अठारह पाँच ग्राम, ग्यारह पाँच से बारह ग्राम, अठारह से बीस ग्राम। तो ग्यारह पाँच से सोलह पाँच ग्राम तक इसको नॉर्मल माना जाता है, किंतु तेरह दशमलव पाँच से अठारह पाँच भी कोई कमी नहीं है, सभी अलग अलग होता है। इसका करेक्ट आंसर तेरह दशमलव पाँच से अठारह दशमलव पाँच ग्राम को नॉर्मल माना जाता है। सामान्य महिला में हीमोग्लोबिन कितना होता है? दस से बारह, आठ से दस, छः से आठ और बारह दशमलव पाँच से सोलह पाँच। तो सामान्य महिला जो होते हैं उसके लिए करेक्ट आंसर है बारह दशमलव पाँच से सोलह पाँच। शराब पीने से अक्सर कौन सा अंग खराब होता है? किडनी, लीवर, मसल्स, बोन। तो इसमें से सबसे ज़्यादा जो चांसेस होते हैं वह होता है लीवर, लीवर फेलियर होने के चांसेस होते हैं। इसके बाद किडनी का बारी आता है। सिगरेट पीने से सबसे ज़्यादा कौन से अंग का कैंसर होता है? तो सिगरेट पीने से सबसे ज़्यादा जो होता है वो फेफड़े का कैंसर होता है। गुटखा तंबाकू खाने से कौन से अंग का कैंसर अक्सर होता है? तो यह मुंह का कैंसर होता है। इनमें से कौन सा एंटीबायोटिक है? ईस्ट, शराब, पेनिसिलिन और रेनिटिडिन। तो इसमें से जो पेनिसिलिन होता है वह एंटीबायोटिक्स है और ये जो रेनिटिडिन है ये गैस के लिए लगाया जाता है friends, and life saving drugs भी होता है। इनमें से कौन मलेरिया फैलाता है? कॉकरोच, मक्खी, मच्छर। तो मच्छर इसको फैलाता है। इनमें से कौन डायरिया फैलाता है? मक्खी, मच्छर, सेंटीपीड या भिल्लीपीड। तो मक्खी जो होते हैं वह डायरिया फैलाते हैं। इनमें से कौन डेंगू फैलाता है? एडिस मच्छर, मक्खी, कॉकरोच, चूहा। तो एडिस जो मच्छर होते हैं वह डेंगू फैलाते हैं। रेबीज प्राय किस जीव के काटने से होता है? गाय, चूहा, मच्छर, कुत्ता। तो अक्सर जो कुत्ता होते हैं इसके काटने से रेबीज होता है। चिकनगुनिया कैसे होता है? मक्खी के काटने से, मच्छर के काटने से, असुरक्षित सेक्स, गंदा पानी पीने से। तो जो चिकनगुनिया है, चिकनगुनिया का जो कारक होता है वह होता है आंसर नंबर सी, Sorry B, option number B आ जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का, मच्छर के काटने से। कौन सा पीलिया गंदा पानी खाने से होता है? तो जो हेपेटाइटिस होता है वो hepatitis C, B, D, A चार प्रकार दिया गया है। तो कौन सा जो हेपेटाइटिस होता है वह मतलब जो संक्रमित दूषित जल और भोजन से होता है। तो ये होता है हेपेटाइटिस ए। हेपेटाइटिस ए और जो हेपेटाइटिस सी होता है वह ये दोनों इसके कारण होता है, सॉरी हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई ये दोनों मल मुख मार्ग द्वारा फैलते भी हैं और इन्हीं के कारण होता है। बाकी सारे चीज जो है वो ब्लड कंटेंट से होते हैं। एचआईवी कैसे नहीं हो सकता है? असुरक्षित यौन संबंध, साथ में बैठने से, नीडल इंजरी से, संक्रमित रक्त का खुले में जाने से। तो इसका जो होता है साथ में बैठने से नहीं फैलेगा। कुत्ते के काटने के बाद सबसे पहला फर्स्ट एड क्या करना चाहिए? कटे हुए जगह को चलते पानी और साबुन से धोना चाहिए, कटे पर हल्दी लगाना चाहिए, कटे पर पट्टी बांधना चाहिए, कटे पर केरोसिन तेल डालना चाहिए। तो उसमें सबसे पहले साबुन और पानी से उसको धो देना चाहिए। नेक्स्ट है जहरीले सांप को डंस की निशान कैसा होता है, इसमें आपको पहचानना है। यहाँ ए में देख सकते हैं डबल डॉट, बी में ट्रिपल डॉट, सी में कुछ नहीं, एक्स के जैसा और डी में कुछ भी नहीं। तो ये होता है डबल ओ के निशान जैसे। सांप के काटने पर टर्निकेट कहाँ लगाना चाहिए? तो काटे के निशान पर, काटने के निशान के आगे, काटे निशान से हृदय की तरफ पंद्रह से बीस सेंटीमीटर की दूरी पर और टूर्निकेट नहीं लगाना चाहिए। तो इसके लिए जो होता है थर्टी फाइव का आंसर नंबर सी आ जाएगा। कांटे के निशान से हृदय की तरफ जो होता है पंद्रह से बीस सेंटीमीटर की दूरी पर लगाना चाहिए। सांप काटने का सबसे कारगर इलाज क्या होता है? Antibiotic, normal saline, anti snake venom या एंटीपायरेटिक। तो इसके लिए एंटी स्नेक वेनम इस्तेमाल किया जाना चाहिए। डिहाइड्रेशन के मरीज का सबसे पहले क्या देना चाहिए? Antibiotic, antipyretic, IV fluids, ORS और एनाल्जेसिक। तो इसको सबसे पहले आईवी फ्लूइड और ओआरएस देना चाहिए। एंड डिहाइड्रेशन का मतलब होता है शरीर में पानी की कमी हो जाना। ओआरएस का घोल बनाने के लिए कितने समय के अंदर उपयोग कर लेना चाहिए? बारह घंटे, छत्तीस, चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटे। तो ओआरएस जो घोल बनाते हैं उसको चौबीस घंटे के अंदर में इसको कंप्लीट कर लेना चाहिए। ईसीजी में कुल कितने चेस्ट लीड होते हैं? चार, पाँच, छः या फिर आठ। तो इसका जो करेक्ट आंसर होता है वह है छः। ईसीजी शरीर के किस अंग की क्रिया को दर्शाता है? हृदय, पेट, ब्रेन या किडनी। ईसीजी को होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, अर्थात ये हृदय के प्रक्रिया को दर्शाता है। ईसीजी का फुल फॉर्म क्या है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम, इलेक्ट्रो Critical gram and electro clinical gram. And correct answer है इलेक्ट्रोग्राम्स। पॉइजनिंग के पेशेंट में पेट साफ करने के लिए क्या उपयोग करते हैं? Ryle's tube, Foley's catheter, IV line, rubber catheter. तो इसके लिए जो होता है राइल्स ट्यूब इस्तेमाल किया जाता है। इससे माध्यम से पॉइजनिंग जो पेशेंट होते हैं उनमें जो पेट होता है उससे खींचा जाता है, सकिंग किया जाता है राइल्स ट्यूब के माध्यम से। कौन सी बीमारी वायु से नहीं फैलती? Swine flu, bird flu, TB, hypertension. तो इसमें से जो हाइपरटेंशन है वह एनसीडी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है। इसके अलावा ये सभी कम्युनिकेबल डिजीज होते हैं। चोट लगने पर अगर रक्त निकला हो तो कौन सा वैक्सीन देते हैं? टीटी, डीपीटी, एमएमआर और टाइफाइड। तो इसके लिए टिटनेस टॉक्साइड के टीके लगाए जाते हैं। दूषित जल से कौन सी बीमारी होती है? कालरा, डेंगू, मलेरिया, एचआईवी। तो इससे कालरा रोग होता है। पल्स पोलियो अभियान में किस उम्र के बच्चों को दवा पिलाई जाती है? जीरो से तीन, पाँच से आठ, जीरो से पाँच। तो आप सभी को पता है जीरो से पाँच साल तक को पिलाई जाती है। सीपीआर करते समय एक मिनट में कितने बार चेस्ट कंप्रेशन करना चाहिए? सीपीआर में चेस्ट कंप्रेशन के जो टाइमिंग होता है वह क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए है साठ, बी नब्बे, सी एक सौ बीस, डी चालीस। तो इसके लिए नब्बे करना चाहिए एक मिनट में। फोलिस कैथेटर लगाने के बाद कैथेटर की बल्ब को भरने के लिए कितना नॉर्मल सलाइन डालना चाहिए? Five M L, fifty M L, thirty M L, ten M L. तो इसके लिए जो फोलिस कैथेटर होता है उसमें जो नॉर्मल सलाइन डालना चाहिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट का डी टेन एम एल डालना चाहिए। नेक्स्ट, सामान्य मनुष्य में नॉर्मल ओ टू सेचुरेशन कितना होना चाहिए? तो वो नब्बे से पंचानवे होना चाहिए या पंचानवे से सौ भी चलता है। पंचानवे से सौ ज़्यादा अच्छा है, इसलिए नॉर्मल जो ऑक्सीजन सेचुरेशन एस पी ओ टू जिसको कहा जाता है, जो आजकल कोविड के टाइम में आज देखेंगे एस पी ओ टू जो होता है ऑक्सीजन सेचुरेशन होता है, तो वो होता है पंचानवे से सौ। सामान्य मनुष्य का एक मिनट में कितने बार सांस लेता है? बीस से चौबीस, चौदह से सोलह, बाईस से अट्ठाईस और तीस से ऊपर। तो ये चौदह से सोलह बार लिया जाता है। तो फ्रेंड्स पार्ट वन में इतने ही तक, पार्ट टू लेके और आने वाला हूँ। Thank you for watching, have good day, जय हिंद, जय भारत।